नमस्कार, मैं प्रतीक्षा, in twenty four news में आप सबका स्वागत है। देखते हैं अब तक की दस बड़ी खबरें। शिवसेना ठाकरे गुट के सचिव सूरज चव्हाण का व्हाट्सएप चैट लगा ई डी के हाथ। उद्योगपति सुजीत पाटकर के अलावा अन्य दो लोगों से सूरज ने की थी बातचीत। लाइफलाइन कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिए जाने का चैट में खुलासा। Mumbai के चेंबूर में स्थित सूरज चव्हाण के निवास स्थान में की गई छापेमारी में ई डी को मिले कुल एक सौ पचास करोड़ की संपत्ति के कागजात, कैश और सोने के आभूषण के साथ दो करोड़ की प्रॉपर्टी के दस्तावेज बरामद। आज देश भर के विरोधी पक्ष नेता पटना में हुए एकजुट। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में आयोजित एकता बैठक में शरद पवार, उद्धव ठाकरे, अरविंद केजरीवाल, राहुल गांधी और ममता बनर्जी शामिल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ रणनीति पर मंथन। उद्धव गुट के शिवसेना सांसद संजय राउत का बड़ा दावा, कहा दो हज़ार चौबीस में होने वाला चुनाव होगा आखिरी चुनाव, यह मेरा नहीं तो पूरे देश का है मानना। पटना में होने वाली एकता बैठक में प्रधानमंत्री उम्मीदवार को लेकर चर्चा होने का भी राउत ने किया खुलासा। औरंगाबाद के पिंपलदरी गांव में बैलों की जगह घोड़ों ने चलाया खेतों में हल। मराठवाड़ा में पहली बार घोड़ों को हल चलाते देख लोग हुए हैरान। सूरज चव्हाण के बाद Mumbai की पूर्व महापौर किशोरी पेडनेकर भी आ सकती है ई डी की रडार पर। किशोरी पेडनेकर के कार्यकाल में कोविड सेंटर का घोटाला होने के कारण ई डी कर सकती है जांच। ई डी के छापेमारी में आई ए एस संजीव जायसवाल की सबसे अधिक संपत्ति जब्त किए जाने का हुआ खुलासा। जायसवाल के घर से कुल तेरह लाख रुपए कैश और मलाड पश्चिम के मढ़ में करीब सौ करोड़ रुपए कीमत की जमीन के दस्तावेज किए जब्त। महाराष्ट्र राज्य में जल्द ही मानसून होगा दाखिल, मौसम विभाग का अनुमान। कोकण के साथ मध्य महाराष्ट्र और विदर्भ में भी इन दो दिनों में मानसून सक्रिय होने की आशंका। तो पच्चीस जून के बाद बारिश और तेजी से होने का मौसम विभाग का अनुमान। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव के साथ पूरे मंत्रिमंडल का पंढरपुर और तुलजापुर दौरा। मंत्रिमंडल के साथ करेंगे विट्ठल दर्शन। अमरावती के कृषि सेवा केंद्र संचालक से मारपीट करने के मामले में पुलिस ने किया मुकदमा दर्ज। नितिन मोहड़ के साथ शिवसेना के अन्य कार्यकर्ताओं के खिलाफ पुलिस ने की जांच शुरू। तो ये थी अब तक की दस बड़ी खबरें। ऐसे ही ताजा खबरों के लिए हमसे जुड़े रहिए और in twenty four news को सब्सक्राइब करना ना भूलें।